विदान सभा के लोग प्रिय प्रत्यासी से स्वयम मुकाजी मान्य विदायक देव घर से जारेण दासी जिला प्रभारी इस्रीमति ओजस्वी मांडवी जी विदान सभा प्रभारी इसी सुधीर पांड़े जी प्रसांत कुमार मंडल जी भरून सिंग भदोर्या जी वोकार राम मरकाम जी नोपुर गायदिक जी आज के इस कारिक्रम में पस्तित भारती जन्ता पार्टी के सभी परिष्ट पतारी कारीकान इस चुनावी सभा में उपस्तित शुकमा विदान सभा छेत्र से जुड़े वे सभी उपस्तित भाईयोड वहनों अ चत्तीस गड़ विदान सभाज चनाओं के प्रथम चरण में कभी प्रभुश्री राम के दंटकार रर्ण के वनवास के दोरान के सबसे अभिष्ट और अभिन सयोग्यों की वर्तमान पीड़ी के साथ आद चत्तीस गड़ विदान सवाज चनाओं के समद्ध में संबाद बनाने का मुझे उसर प्राप्त हुआ है मैं पस्तर शुकमा कोटा और इस सेत्र से जुड़े वे आप सभी पंद्धों का घिर्दैसे अविनंदन करता हूं इस तरह को नमन करता हूं कि वेशे भी चत्तीस गड़ जन्तों को अप्तर प्रदेश के प्रदेत नाकरी के लिए बहुत मैं तो रखता है मैं तो इस बात के लिए रखता है प्रवस्री नाम की जो मा थी माता कोसल्या वा छत्तीस गड़ की ही रहने वाली थी यानि भगवान राम का नियाद है चत्तीस गड़ और इसी ले भगवान ने जब चौदा वर्स के बनवास के दौरान कहां रहना है तो उस दौरान उन्होंने किसी धरती को चुना था तो चित्र पूर्पूर से लेकर के चत्तिस गड़ से लेकर के और इस पूरे बस्तर और दंड़का रणे के इस पूरी भूमिपोही उन्होंने अपने बनवास काल के दौरान की सबसे उप्युक्त भूमिश समझा था कि विरासत आपके साथ में है कि और प्रभू की ही किरपा है कि प्राकृती संसादनों से भरपूर एच्छेत्र एक और आपके संघर्ष की गाथा को आपके पुरोजों के संघर्ष की गाथा को अंसब के सालने प्रस्तुत करती है लेकिन दूसरी और जिन लोगों की निगाए इस प्राकृटिक धनी प्राकृटिक संपता पर है वे यहां पर माप्या राज अपराद और नकसलवाद को बढ़ावा दे करके यहां के समाजिक ताने बाने को छिन्द भिन्द करके यहां असुरक्सा का वातावरण पैदा करके यहां के नौजवानों और यहां के नाक्रिकों के बीच में भोले भाले नाक्रिकों के बीच में बनवासी आदिवासियों के बीच में अब इस्वास किस्टिती पैदा करके उन्हें गुम्रहा करने का प्रियास भी कर रहे हैं कि कोई नहीं बात नहीं है प्राची इनकाल से ही इस ये चली आ रही है लेकिन भगवान राम ने प्रेता युक में इस पूरी धर्ति को रख्राक्सस विहीन करने का काम किया था और आज तो हमारा सवाग्य होना चाहिए कि भगवान राम की पावन जनम भूमी पर पांसो वर्सों कि दिजार के बाद आज भगवान राम का भव्य मंदिर का निर्मान हो रहा है और जन्वरी में प्रणान्वन की मोधिती के करतामनों से राम लणा अपने पावन मंदिर में विराजमान होंगे तो उस समय उप्तरवेस और देश के ज़्यादा गुशी तो 36 कडवासियों को होनी चाहिए क्योंकि अपार राम का ननिहा जो 36 कड़ है और इसलिए आपके पास आया हूं आपसे कहने के लिए कि अयोद्या में राम मंदिर का मिर्मान कारत के अंदर राम राज्य की युद्ध घोशना की सुरुवाद है कि राम राज्य की इस्तापना राम राज्य का मत्तब एक ऐसा सासन जिसमें चाती मात और मजब के आधार कर कोई भेदभाव नहीं कि युजना का लाव हर गरीश को हर पन्चिन को हर आदंकरी नाग्री को प्रत्त हो सके कि इस के लिए उन्हें किसी के सामने हाथ ना प्याना पड़े बल्कि यूजना कलाव सीदे सीदे उन तक पहुँचे इसके लिए रामराजय है उन्हें हर प्रकार की सुरक सामले संसादनों पर उनका पुरा दिकारो उन्हें हर प्रकार की सुमदा का नाप movie प्राप्त हो इसी को राम राज्चै कहते हैं और वियाद रगना प्रदान मंत्री मोटी जी ने सही माइने में फिछले 59,50 वर्स के दोर्ण देश के अंदर नाम राज्चै के अधार सिला रखे ए अ क्यांवाहसी योजिना में प्रद्धान मन्तुरी ची ने पैसा उख्यक्ट करवाए दस करोड़ गरीमों के सउचा ले दिये कि देश के अंदर जिन लोगों के पास स्वास्ते की सुभधा नहीं थी उनके पांच लाग रुपे प्रतिप्यक्ति को स्वास्ते भीमा का कवर दिया और यहीं नहीं हर घर नल की यूजना हो या गरीद के घर में उच्छला यूजना की रसोई गैस का फ्री में सिलिंडर कु कि प्रदानमंत्री मोदी जी करा रहे हैं और कल तो प्रदानमंत्री मोदी जी ने एक और गोशना की है अगले पांच वर्स तक यहीं पिसले सारे तीन वर्स से तो चली आ रही थी अगले पांच वर्स तक असी करोड गरीबों को फ्री में रासन की सुभधा का लाभी उप् कि और है कि दो कॉंग्रेस तो नहीं चाहती थी कि अज़िए राम वंधिर बने क्या कॉंग्रेस साथी तो कि तो निसो सेंटालीस में अड़्तालीस में इक्यावन में फावन में त्रेपन में चौन में या उसके बाद सिध boleh समय तक कुंगी सरकार रही कई setup आम श्रूथ यृत्या में राम मंदिर का तो है कि नहीं की तो प्रश्न खड़ा कर रहे थे लोग तो इनसे कैसे उमीद कर सकते हैं कि आपके सम्मान की रख्षा करेंगे कैसे आपकी आस्ता का थाले लोग रखेंगे इंसी उमीद ही नहीं किया सकती है याद रखना मोधी जी प्रहान मंत्री बने और अप्तर रुदेश में मुझे आउसर मिला दवन इंचन की सरकाराई राम मंदिर की सारी माधा दूए आज राम मंदिर बन रहा है ना भायो बेनो हम लोग तो जो बोलते हैं वो करके दिखाते हैं कि वोला उस्तों कर दिया है क्योंकि हमारे लिए अपना कुछ नहीं है जो कुछ है देश के लिए है समाज के लिए है प्रधान मंत्री मोधी जी के लिए एक सो ब्यानीस करोड की हमाजी युद्ध परिवार है और इसी पूरी मजबूती के साथ कारे कर रहे हैं याद करिए प्रधान मंत्री जी ने हर घर नर्योजना आपके 36 गड़ के लिए हमने उत्तर प्रदेश में 1.5 करोड परिवारों को यानि 150 लाख परिवारों को हर घर रल्प से जल पहुचा दिया क्या 36 गड़ में मिला क्या नहीं मिला होगा 36 गड़ में नहीं मिला होगा क्योंकि याद सरकार के जिन्टे में विकास रही नहीं याद सरकार विकास नहीं कराना चाहती है वहाँ तो पैसा जो दिल्ली से मोधी जी भेजते हैं कॉंग्रेश की सरकार अपने संस्कारों के लूप उस पैसे को चुपचाप अपने आठाओं को भेज देती है वह गरीब को नहीं पहुंचती है कमजोर को नहीं पहुंचती है वह पैसा तो उस चंद कॉंग्रेशियों के जेप में चला जाता है उनकी परिवार के लोग बंदर मांट कर देते हैं वह पैसे का लाब आपको नहीं देते ऐसे ही प्रणानमंत्री मोधी जी ने 16 लाग प्रणानमंत्री आवास आपके याँ के लिए वेजे क्या प्रणानमंत्री आवास योजना का लाब मिला क्या 36 गड़वासियों को क्या आवास का लाब मिला नहीं मिला हम आएंगे हम देंगे हम योजना का लाब देंगे यह 16 लाग आवास का पैसा इसने मोटी जी ने भेजा था यह पैसा यहां के गरीबों के पास जाएगा उनका भी मकान बन जाएगा फक्का मकान बन जाएगा सिर्धकने के लिए इसी भी मोसम में सर्थी गर्मी परसात में वे लोग भी प्रक्रुटिक आपड़ा से पच करके अपने बच्चों को पढ़ा सकेंगे अपने जीवन को बहिए वे नो पैसा भारत सरकार दे रही है लेकिन उसका लाब गरीबों को मिल सके यह काम यहां की सरकार नहीं कर पा रही है और बहिए वे नो किसी ले कर रहा हूं कि आज यहां का गरीब एक ही बात पोटा है कि एक ही प्रस्ण करता है करीब बेगर लोग यही पूछ रहे हैं कि हमनला तो नहीं मिलिस आपना मिलिस का यह प्रस्ण कर रहा है आगा करीब कि हमनला तो नहीं मिलिस आपका मिलिस का भायों बेनों के प्रस्ण स्वाभाई करें एक गरीब का उसकी बेवसी का सरकार के सामने वहिम्म ठार चुका है कारल है इस सरकार आज घस्ताचार और बेमानी को कि सब तक बढ़ावा देदी है कली आपने देखा होगा एक नया घोटाला आया है महादेव एप का आप जानते हैं ना इसके नाम पे कहते हैं कि कि चतिसकर सरकार के नजबी की रोगों ने यहां के लाथों गरीबों का पैसा इस एप के नाम पे ठब लिया है एंट लिया है वक्त तभी विचारा लगवक्त साड़े पांसो परोड़ पांसो परोड़ किसे दिखिवासी है और इस सरकार तो एक नया रिकॉर्ड बना रही है और रिकॉर्ड की सुरूप में बना रही है आपने बिहार में सुना होगा लादू जी के समय में एक चारा घुटाला हुआ था लादू जी की सरकार ने उस समय चाराई खा लिया था घैस अचारा खालिया था और उससे आप दोखतरम आगे जाकर के कॉंग्रेस की सरकार तो गोवर मी खाने का काम करते हैं है जो तहीं गोटाला ओ गया है भाइव बेनों ये कहां तक यहाँ पर खनन गोटाला यहाँ पर खोखोटाला यहां पे भूब भोटाला यहां पे युवाओं को मिलने वाली पप्लिक सर्थिस कमिशन की वहां भोटाला यहां पे हर भोटाला भोटाला कॉंग्रेस की सरकार का संस्कार बन चुका है कि अब को यहां 36 कर में हर जगे से कि आबाज आरी है और वोस एक आवाज आ जारी कि मैं कल्भी 36 काड़ में कई जन्सभाओं को संबोदित किया एक ही आवाज हर एक जगे से क्योंकि यह राम्भत्म पर नागिर बोली चलाने वाली सरकार यह सरकार के नागरीकों के चास्ता के साथ भिलवार करती पर यूपी ने भी जब तक भाजबाहनी थे ऐसे होता था करवर्स यात्रह निशने हैं वहां पर पर रोपार मनाने देते आज उत्तरक्देश में ऐसा कोई रोग नहीं आज दो आप कभी गाजियाबाद से हरद्वार के बीच कावड यात्रा में जाएंगे चार करोड़ों भाग लेते हैं उसमें चार करोड़ों और उनको हम भीचे भी बजाने की चूर देते हैं संग भी घंटा भी घड़्याली बजाओ और हलिकाप्टर चुर्दिक उसको वर्सावी कर देते हैं कि यहां की सरकार 16,000,000 गरीबों को मक्ताम नहीं दे पाएं मोदी जी के द्वारा भेज़े का है हम लोगों ने 55,000,000 गरीबों को एक एक आवाज दे दिया 55,000,000 गरीबों को किसी दिरेख भायो बेलो सरकार की नियत साफ होनी चाहिए अपनियाप की नियता सब कुछ देता है एक गरीब बेवस नहीं होना चाहिए उसके चेरे पर लाचारी नहीं छलकनी चाहिए एक गुल्डा एक नाव्धिया एक एक गरीब जबर्ण उसकी समप्ति पर इसकी प्रॉपर्ट्e पर बॉसके हक पर डगातनी डालनी की च्छूट नहीं ते जानी चाहिए किसी अप्राधी को द्रमांत्रंड की कद्विग्यों पर मौने प्रस्वय देती हैं उन्हें हर प्रकार से प्रोप्साहिव करती है इस तरकार नहीं यह तो समस्या है कॉंग्रेस अपने एक समस्या बन चुकी है और इस समस्या से जितनी चल्दी आप दुक्ति परा सकेंगे वायोगे नो 36 गड़ के सपने को साकार करने में मदद मिलेगी याद रखिए पूर प्रधानमंत्री सदे और नविहारी बाचपेई जी ने 36 गड़ के निर्मार की और आपकी आकांसाओं की पूर्तिके ने 36 गड़ को बनाया था डॉक्तर रमन सिंग्जी के निप्रत्व में चत्मीर गड़ को एक विक्सित प्रदेश के रूप में स्थाफित करने के सामें के जी के साथ कदम बढ़ाए गए थे लेकिन मात्र पांच वर्स में ही कॉंग्रेस ने सारे कि सारे सपने धूर्त उसित कर दिये और इसी लिए आज हम सब आये हैं आपसे कहने के लिए जितनी भी गोटा ने इस सरकार ने किया है पॉब्लिक सर्विस कविशन का गोवर घोटाला कोईला घोटाला खनन घोटाला क्या इस सरकार ने जांच कराया क्या एक कराएगी भी नहीं है आने दीजिए पीजिए को हम लोग जांच करवाएगा चंता की गाड़ी कमाई पर चंता के हग पर टकैती डालने वालों के लिए सजा आपने देखाओगा यूपी में गुंडों को कैसे सजा होती है कि देखते हैं ना कि देखते हैं ना कैसा लगता है आपको अच्छा लगता है ना ऐसे ही जो गरीड के हग पर टकैती डालेगा उसकी सजा तो वही होनी चाहिए जनता तो जनारता में लोग कंत्रम है और जनता को तो सम्मान मिलना ही चाहिए हराद में सम्मान उसके आस्ता का सम्मान होना चाहिए उसको योजना का लाब मिलना चाहिए उसको विकास की योजनाओं से जोड़ना चाहिए उसकी खुसाली के रिक्तारे होना चाहिए लेकिन जो शरकार यमे करपाई हो और न करपा सकती हो उसको बदल देना चाहिए और कॉंगरेस की सरकार ने आपके शपनों को दोर्ध उसुखित किया है इस सरकार को बदल ले कि आउ सकता है और इसे लिए आज हुझल सब आपके पास आए हैं है उपेनों अब हम सब को आप इस बेबसी से उवर्णा पड़ेगा कि इस बेबसी से इस हम अन्द को नहीं मिलिस सो आप लोड मिलिसका इस से हुआ उस नहीं दिया उसने हमारे पर अपर टाका डाना है तो हम भी इसको वोड टेस का दिखाने का का मिलिस आप ऐसका आप यापाइस आप इसको गोजना आप उसको के देशा दो है वाजल्ड के लिर्फिन muster और जाया है आप उसको बोड़ के लिदा सायए और इसी ले हमारा संकंप एक ही होना आपना सहीबों और भायों बैनों इसलिए आज हम सब आपके पास आए हैं आपसे कहने के लिए भारतिये चंता पार्टी ने आपके बीच में कोड़ना विधानसवाद छेत्र से एक और स्वयोग कारेकर्टा को आपका प्रत्यासी बनाकर पतारा है भायोगेनों सोयम मुका अब भोला भारा अनुसूची जंजाति का एक समर्फित कार्टा पुरा जीवन समर्फित करते हैं इस विचार भारा के लिए आपके हपों के लिए कारे करते वे कॉंग्रेस की चांद्रियोगे सब्लाइक करते हैं जमीनी भ्रातर पर अतारना है किस लिए तमाम योजिनाओं की अभार सिलाफ मुझी जीदिकर आपर हुई है और इसलिए हम आज आप से कहने के लिए तो बनाया है भरतिये जन्ता पार्टी ने तो समारीपी भी भरतिये जन्ता पार्ट हमने बनाया है हम ही सवारेंगे और यहीं कहते वे कि तैयारी पूरी है भाजपा जरूरी है तैयारी पूरी है भाजपा जरूरी है और वहीं न आपना सहीवो यहीं कहते हुए मैं आप सबसे पीद करूंगा आप्रचार साइकार बंब हो जाएगा नौब कर आपको मताम करना कमल चुनाओचिन क्या चुनाओचिन कमल क्या है चुनाओचिन कमल याद है न सद्कों हमारे प्रत्यासी स्वयम मुखा काक्चनाचिन क्या है कमौल अभी से एक एक वोट को डलवाने की जिम्मेदारी आप सब लेंगे सब्सक्राइब और अपने साथ दस दस वोटों को और पोल कराने की जिम्मेदारी ले वह युबेनों कॉंग्रेस और जो अन्य लोग यहां पर चुनाव लड़ें कि सब की जमानत चप्तों हो जाएगी जमानत चप्तों हो जाएगी और फिर जब बितायक बनेंगे 36 कड में सरकार बनेगी अयोत्या में जब भगवान राम की भव्य मंतिर में भगवान राम लला विराजमान होंगे तो यहां के राम भक्तों को हजारों वर्सों की गलासत के साथ जोड़ें कि इस जब्सक्त कर दोड़ें इस जब्सक्राइब के झालन के साथ में सवी दोड़ें व्यूक्त को समर्तन देंगे मेरे साथ वनेगे भारत माता की आधा की आधा की गंतेश्वरी माता की ये स्री राम